नमस्कार किसान साथियों, स्वागत है आपका कृषि जानकार यूट्यूब चैनल पर। मैं हूं आपका दोस्त kapildhakad। किसान साथियों, आज दिन है 2 सितंबर का और मैं आपको स्पेशली, आपको याद है हमने अलग-अलग वैरायटियों के soyabean लगा रखे हैं, उनमें से मुझे जो सबसे बेस्ट वैरायटी लगी है मैं उसके बारे में बताने वाला हूं। अलग-अलग करके तीनों ही soyabean के जो वीडियोज़ हैं, तीनों soyabean की जो कंडीशन है जो हमने ट्रायल बेस पे लगा रखी है, उनकी क्या कंडीशन है अब तक, लगभग ये कह सकते हैं कि अट्ठाईस, सत्ताईस, अट्ठाईस, उनतीस जून के आसपास उनकी बुआई हुई थी। आज 2 सितंबर हो चुके हैं, लगभग लगभग बासठ तिरसठ दिन के आसपास की इनकी उम्र हो चुकी है और पैंसठ दिन कह सकते हैं। पैंसठ दिन में इनकी क्या कंडीशन है, कैसी इनकी अवस्था है, अलग-अलग वैरायटी के हिसाब से अलग-अलग वीडियो हम आपको देंगे। आज हम बात करने वाले हैं ग्रीन गोल्ड का 3344। किसान मित्रों, जैसा कि आपको पता है, बीच में जो लगा हुआ है, सबसे पहले उधर लगा है एस ए पी एल सात सौ सत्तावन, यहाँ पे लगा है ग्रीन गोल्ड और लास्ट में लगा हुआ है जो, अ, अपना के डी एस का 726, जिसे फूले संगम भी कहा जाता है। तो आज हम बात करते हैं स्पेशली ये ग्रीन गोल्ड की। आप देख सकते हैं यहाँ पर ग्रीन गोल्ड की जो उम्र है लगभग बासठ तिरसठ दिन की हो चुकी है। पत्तों के बारे में आप सभी जानते हैं, इनका जो पत्तों का कलर है वो हल्का सा लाइट ग्रीन है। पीला मोज़ेक की जो समस्या है हमारे क्षेत्र में नहीं है और पिछले लगभग 24 अगस्त के आसपास हमने यहाँ पर इल्ली का जो सेकेंड डोज है वो भी स्प्रे कर दिया था, तो इल्ली की भी कोई समस्या नहीं है। पर आपको याद हो तो मैंने एक गर्डल बीटल के ऊपर एक स्पेशल वीडियो बनाया था, तब मैंने आपको पहा-, कहा था कि लगभग 55 से 60 दिनों के आसपास गर्डल बीटल का दूसरा अटैक होता है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं गर्डल बीटल का जो है दूसरा अटैक कहीं-कहीं पर देखने को मिल रहा है। तो दूसरे स्प्रे में हमने यहाँ पर तांडव डाला था। तांडव के अलावा हमने जो सिजेंटा कंपनी की पॉलीट्रीन आती है वो हमने डाली थी। साथ में हमने एक सिस्टमिक फंगिसाइड जिसको हेक्साकोनाजोल के नाम से जाना जाता है, उसका टेक्निकल है, वो हमने डाला था। आज हम इनकी क्या कंडीशन है किसान साथियों, एक चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूँ। ये जो soyabean है, मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था, लगभग 40 दिन की उम्र जब इनकी थी तब से लेके अब तक इसमें फूल आ रहे हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर अब भी आपको कहीं-कहीं पर फूल देखने को मिलेंगे। 40 से 62 दिन हो चुके हैं, अब तक लगभग 20 से 22 दिनों तक अब तक फूल आ रहे हैं, फलियां आ रही हैं। फूल से फलियां बनने की जो काम है वो लगभग 20 से 22 दिनों से लगातार चल रहा है और अभी भी कहीं-कहीं पर फूल हमें देखने को मिल रहे हैं। किसान साथियों, आप देख सकते हैं हम बहुत सारी फलियां हैं। कोई भी फलियां आपको यहाँ पर मैं ये कह सकता हूँ कि 2 दाने की नहीं है, फलियां लगभग सारी 3 और 4 दाने की हैं। और ये कह सकता हूँ मेरे यहाँ पर जो रो से रो की जो दूरी है वो तो काफ़ी अच्छी है, पर एक समस्या हमने यहाँ पर कर दी है, जो प्लांट से प्लांट की दूरी अगर थोड़ी सी और होती ना तो बहुत बढ़िया होता, पर फिर भी इनमें फाल आप देख सकते हैं बहुत सारा फाल है। soyabean का फुटाव भी काफ़ी अच्छा है। आप देख सकते हैं जो आप इसमें ब्रांचेस काफ़ी अच्छी निकली हुई हैं। ये दो पौधे हैं और इनकी ब्रांचेस आप देखिए, बहुत सारी ब्रांचेस हैं, बहुत सारे जो फल हैं वो हमें देखने को मिल रहे हैं। और अभी भी आप यहाँ देख सकते हैं फूल काफ़ी सारे आ रहे हैं। तो मेरे हिसाब से सबसे बेस्ट वैरायटी जो है इन तीनों में से वो है ग्रीन गोल्ड की तैंतीस चवालीस। बस ये कह सकते हैं कि पचानवे साठ से लगभग दस दिन लेट थोड़ी सी चल रही है। एस ए पी एल जो है वो लगभग बराबर की है। आप देख सकते हैं फल बहुत सारा है। आप मुझे नहीं लगता, मुझे लग रहा है जहाँ तक आप वीडियो में देख ही पा रहे होंगे, आप ये देख सकते हैं पूरा जो प्लॉट है बहुत सारा फल आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। ज़्यादा पौधे नहीं हैं, फल फलियाँ बन रही हैं, तीन दाने चार दाने की फलियाँ हैं, बहुत सारा। और इसमें पीला मोज़ेक की हमारे क्षेत्र में समस्या तो नहीं है, पर इसमें पीला मोज़ेक जो है वो आता भी नहीं है, ऐसा बताया गया है। अगर इनमें प्लांट से प्लांट की जो दूरी अगर थोड़ी बहुत और होती तो फल जो है वो और ज़्यादा होता है, ब्रांचिंग और ज़्यादा होती और पोट्स भी बहुत सारे अधिक आते हैं। पर इसमें अभी आप देख सकते हैं जो गडल बिटल की जो समस्या है वो कहीं कहीं पर देखने को मिल रही है। इल्ली अभी बिल्कुल नहीं है। इस समय पर किसान मित्रों अलग अलग प्रकार की इल्लियाँ इस बार पड़ रही हैं, तो किसान मित्र ध्यान देवें। और ये जो बारिश है, बारिश इस वर्ष मैंने देखा है कि दूसरे जो soyabean जितने भी वैरायटियों के soyabean लगे हैं सब में लोड काफ़ी अच्छा सेट हुआ है, फल अच्छे सेट हैं, क्योंकि बारिश जो है वो अनुकूल हो रही है बिल्कुल। जब पानी की ज़रूरत है, जब पानी गिर रहा है, जब हमें सूखे की ज़रूरत है तब सूखा थोड़ा मौसम खुला मिल रहा है। तो आप ये और दिखा देता हूँ मैं आपको प्लांट की स्थिति। आप देख सकते हैं बहुत ही शानदार यहाँ पर फल है, बहुत ही शानदार। तो ये स्थिति है किसान मित्रों ग्रीन गोल्ड तैंतीस चवालीस की। जब सारी फलियाँ भर जाएगी तब हमें इसकी एक्चुअल स्थिति पता लगेगी। ज़्यादा एरिया में नहीं है, लगभग कम ही एरिया है। ये जो हमारा खेत है लगभग अठारह अट्ठारह बिस्वा का है। इसमें तीन पार्ट में तो soyabean लगे हैं और एक पार्ट में लगभग हमारा जो मक्का वगैरह और जो पशुओं के लिए चारा लगा रखा है। जब भी इनका हम हार्वेस्टिंग करेंगे तब तक आपके लिए वीडियो लेकर आएंगे, पर अभी तक के लिए तो स्थिति इनकी संतुष्टि भरी है। किसान मित्रों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करिएगा, साथ ही किसान भाइयों तक जरूर शेयर करिएगा। इसी प्रकार से soyabean और अन्य फसलों से जुड़ी हुई जानकारियों के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए। जय जवान जय किसान, धन्यवाद।